Hello friends, welcome to Abhilasha's kitchen. मैं अभिलाषा शर्मा आपके अपने चैनल अभिलाषा किचन में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम लेसुए का अचार बनाने जा रहे हैं। कई जगह पे इसे बूंदे भी बोला जाता है। लेसुए का अचार बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होता है। यह खाने में बहुत अच्छा लगता है, बच्चों को, बड़ों को, सभी को बहुत ही पसंद आता है। तो चलिए आज हम तैयार करते हैं लेसुए का अचार। लेसुए का अचार तैयार करने के लिए हमने यहाँ पर आधा किलो लेसुए लिए हैं। इनके मैंने जो वेस्टेज डंठल थे वो हटा दिए हैं, लेकिन यहाँ पर मैंने इनकी कैप नहीं हटाई है। कैप इनके, इन पे लगे ही रहने दीजिए, तो कैप आपको बिल्कुल भी नहीं हटानी है। और आधा किलो मैंने लेसवे लिए हैं, तो यहाँ पर मैंने आधा किलो ही दो केरी ली है। आप अगर लेसवे का अचार बॉईल करके, लेसवे को बॉईल करके डाल रहे हैं तो आपको उसमें खटाई डालना बहुत ज़रूरी होता है, नहीं तो लेसवे का अचार ख़राब हो जाता है। तो आप चाहो तो यहाँ पर जिस क्वांटिटी में लेसवे ले रहे हैं उसे आधी क्वांटिटी में भी केरी ले सकते हैं, या फिर आप इसके बराबर में भी केरी ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे आधा किलो लेसवे लिए हैं और आधा किलो ही केरी ली है। तो चलिए अब हम तैयार करते हैं लेसवे का अचार। का अचार डालने से पहले लेसवे को हमें थोड़ा सा बॉईल करना पड़ेगा। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने पानी डाल दिया है। पानी आप इतना ले जितने कि आपके लेसवे पूरे अच्छे तरीके से पानी में डूब जाए। तो पानी में अच्छा उबाल आना स्टार्ट हो गया है और अब हम इन लेसुए को इस पानी में डाल देंगे। लेसुए पानी में अच्छी तरीके से डूब चुके हैं और आप इसमें हल्का सा नमक डाल दें। मैं यहाँ पे आधा चम्मच नमक डाल रही हूँ। नमक उबालते समय क्यों डालते हैं ये मुझे भी पता नहीं है, बस मैंने अपने बड़ों से ये देखा है कि लेसुए को बॉईल करते समय नमक डालते हैं। तो आप इसको बॉईल होने दें, बिल्कुल हल्का सा हमें बॉईल करना है। जब तक लेसुए बॉईल होते हैं तब तक हम केरी को काट लेंगे। तो इसके ब्लैक वाला डंठल निकाल दें और आप इस तरीके से केरी के छोटे-छोटे पीसेस कर लें। आजकल की केरियाँ थोड़ी सी पक चुकी है तो ये चाकू से कटने में नहीं आएगी, तो आप इसकी गुठली को हटा दें। या आपके पास केरी काटने का जो सरोत आता है वो उससे अगर आप केरी काटें तो बहुत ही बढ़िया बात है। ये देखिए, आप इस तरीके से छोटी-छोटी केरी को काट लीजिए। तो देखिए, मैंने यहाँ पे दोनों केरियों के छोटे-छोटे पीसेस कर लिए हैं। आप अपने पीसेस, केरी के पीसेस आप अपने मनपसंद चौकोर या लंबे जैसे भी आप अगर करना चाहें वैसे कर सकते हैं। ये देखिए, छोटे पीसेस करने से वेस्टेज नहीं जाती है। लेसवे को हम बराबर चेक करते रहेंगे।
पूरा एक बार हिलाएँगे अच्छे से और अब हम एक लेसुए को चेक करते हैं। ये देखिए, ये लेसुए बॉईल हो चुके हैं। आप हल्का सा इनमें नाखून लगा करके देख लीजिए। ये देखिए, हल्का सा नाखून चुभ रहा है, इसका मतलब लेसुए बॉईल हो गए हैं। इसे बस आधा मिनट के लिए इसी तरीके से गर्म पानी में रहने दें। इसके बाद हम लेसुए को पानी, गर्म पानी से बाहर निकाल लेंगे। मैं आपसे बार बार एक ही बात कह रही हूँ कि लेसुए को ज़्यादा बॉईल न करें। अगर लेसुए ज़्यादा बॉईल हो जाते हैं तो अचार ख़राब होने की पॉसिबिलिटी रहती है, इसलिए आप लेसुए को बॉईल करते समय यहीं पर लेसुए के पास ही रहें और इन्हें हल्की सी भाप ही लगाएँ। और इनको ठंडा होने पर एक बार आप इस तरीके से नाखून दबा, नाखून से दबा के देख लीजिए। अभी बहुत गर्म है। हल्का सा नाखून लगा के देख लीजिए, अगर नाखून चुभना स्टार्ट हो जाए तो इसका मतलब ये होता है कि लेसुए बॉईल हो चुके हैं। सिर्फ़ एक मिनट के लिए हमें इनको गर्म पानी में डालना है। तो आप इस इस बात का विशेष ध्यान रखें कि लेसुए को ज़्यादा बॉईल न करें। मैंने यहाँ पर गैस की फ्लेम बंद कर दी है और अब हम इनको गर्म पानी से बाहर निकाल लेंगे। सबसे बड़ा आर्ट लेसुए का अचार डालने में यही होता है कि लेसुए हमें ज़्यादा बॉईल नहीं करने हैं। ये देखिए, लेसुए थोड़े से ठंडे हो गए हैं तो आप यहाँ पर हल्का सा नाखून चुबा के देख लीजिए। हल्का सा नाखून का निशान इस पे लगना स्टार्ट हो जाता है। इसका मतलब लेसुए उबल चुके हैं। हमने इनकी कैप नहीं हटाई है क्योंकि कैप हटाने से जो बॉईल करेंगे वो पानी लेसुए के अंदर चला जाएगा और अचार में पानी आ जाएगा, तो कैप को लगी रहने दें। तो अब हमें क्या करना है कि इन लेसुए को पंखे के नीचे दो से तीन घंटे तक किसी साफ कॉटन के कपड़े पे हम फैला देंगे और इनको अच्छी तरीके से सुखा लेंगे। साथ ही हमने जो ये केरी के पीसेस काट के रखे थे, इनको भी हम साफ कपड़े पर फैलाएँगे और दो से तीन घंटे तक अच्छी तरीके से सुखा लेंगे, जिससे कि इनमें किसी तरीके से पानी न रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, हम इनको सुखा देते हैं। तो लेसवे और केरी को मैंने दो घंटे तक पंखे की हवा में सुखा दिया है। आप इनको पंखे की हवा में ही सुखाएँ, आप इनको धूप में नहीं सुखाएँ। धूप में सुखाओगे तो फिर आपके जो लेसवे हैं उनका कलर हो सकता है थोड़ा काला हो जाए, इसलिए इतनी गर्मी में अगर आप पंखे की हवा में ही इनको सुखा दोगे तो ये बहुत अच्छे से सूख करके तैयार हो जाएँगे। तो जब तक ये लेसवे और केरी सूखते हैं, हम देखते हैं कि अचार बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पर मैंने अचार के लिए सरसों का तेल लिया है। आप जब भी अचार बनाएं, जो भी कोई अचार बनाए, प्रायोरिटी सरसों के तेल की ही रखें, क्योंकि इससे बहुत ही अच्छा अचार बन करके तैयार होता है। और यहाँ पर इन इन सब इंग्रेडिएंट्स का मेज़रमेंट मैंने ये वाले स्पून यानी कि छोटे वाले स्पून से लिया है। तो आप इसी हिसाब से ही, जिस हिसाब से आपका अचार हो, उस हिसाब से आप क्वांटिटी बढ़ा दीजिए या कम कर दीजिए। तो यहाँ पर लाल मिर्च मैंने डेढ़ चम्मच ली है। ये आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग है। अगर आपको ज़्यादा तेज़ मसाला चाहिए तो आप इसको थोड़ा और बढ़ा सकते हैं। नमक की क्वांटिटी भी अचार में थोड़ी ज़्यादा होनी चाहिए। ज़्यादा का मतलब यानी कि बिल्कुल कड़वा नहीं, लेकिन तीखा नमक होना चाहिए जिससे अचार लंबे समय तक चल जाता है। तो यह मैंने डेढ़ चम्मच नमक लिया है, एक चम्मच मेथी दाना लिया है। और ये पीली सरसों है जिनको मैंने दरदरा पीस लिया था। पीली सरसों से अचार का बहुत ही अच्छा टेस्ट होता है और इससे कलर भी बहुत ही सुंदर आ जाता है। तो आप मार्केट से इस तरीके से पीली सरसों लें, काली वाली सरसों नहीं लें, नहीं तो अचार का कलर बहुत गंदा हो जाएगा। तो इस तरीके से ये देखिए, आप देख रहे हैं ये ये सरसों का कलर पीला है। तो आप मार्केट में जाके बोलिए कि पीली वाली सरसों चाहिए अचार के लिए तो आपको ये वाली सरसों मिल जाएगी। तो आप इसको दरदरा पीस लीजिए। यहाँ पर मैंने दो चम्मच, ये छोटी वाली दो चम्मच मैंने पीली सरसों की ली है। दो चम्मच यहाँ पे मैंने सौंफ ली है। सौंफ का मसाला अचार में बहुत ही अच्छा लगता है। वन फोर चम्मच यहाँ पर मैंने हींग ली है और आधा चम्मच हल्दी पाउडर लिया है। तो ये सब मसाले जो हमारे घर में आराम से मिल जाते हैं। आजकल मार्केट में अचार का मसाला भी मिलता है तो आप अगर अचार का मसाला लें तो ये सब क्वांटिटी को थोड़ा थोड़ा कम कर दीजिए। इससे भी अचार काफ़ी टेस्टी बनता है। वरना आप अगर अचार का मसाला नहीं लें तो भी इन सब मसालों से अचार का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अगर आपको पसंद हो तो आप यहाँ पर मसाले को और थोड़ा तेज करने के लिए कटवा सौंठ, एक दो लौंग, पाँच दस काली मिर्च, ये सब मसाले भी ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पर मैंने किसी तरीके का कोई गरम मसाला नहीं लिया है क्योंकि गर्मी में बहुत ही ज़्यादा एसिडिटी होने का चांस एसिडिटी होने के चांसेस रहते हैं। इसलिए ये नॉर्मल मसाले ही मैंने अचार में यूज़ किए हैं, जो मोस्टली सबके घरों में मिल जाते हैं। तो चलिए हम आगे का प्रोसेस चालू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमें क्या करना है कि सरसों के तेल को बिल्कुल अच्छी तरीके से हमें गर्म करना है। जब तक इसमें अच्छे से धुआँ उठना लग जाए, जब तक हमें सरसों के तेल को गर्म करना है। कच्चे तेल में अगर आप अचार डाल दिए तो अचार में बहुत ही अजीब सा तीखापन मिलेगा और अचार टेस्टी नहीं बनेगा। तो आप इसे अच्छी तरीके से गर्म कर लें और उसके बाद में उसे उतना ही अच्छी तरीके से ठंडा कर लें, उसके बाद अचार डालें। गरम तेल में आप अचार नहीं डालें, नहीं तो आपके जो केरी लेसवे हैं वो बिल्कुल गल जाएँगे और अचार बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा कि सरसों के तेल को हम बिल्कुल अच्छी तरीके से गर्म कर लेते हैं।
तो चलिए अब हम देखते हैं, यहाँ पर हमने दो से ढाई घंटे तक इन केरी और लेसवे को अच्छी तरीके से सुखा लिया है। देखिए बिल्कुल ड्राई हो चुके हैं, इनमें किसी तरीके का कोई पानी वानी कुछ भी नहीं है। केरी भी बिल्कुल अच्छी तरीके से सूख चुकी है। और जब ये लेसवे अच्छी तरीके से सूख जाए, बिल्कुल सूख जाए, तब आप, हमने जो इनकी कैप नहीं हटाई थी, वो कैप हम कब हटाएँगे? जब ये लेसे बिल्कुल अच्छी तरीके से सूख जाएँगे। तो मैंने इनकी कैप को हटा दिया है। तो आप इन सारे लेसों की कैप को हटा लें और देखिए कि ये बिल्कुल ड्राई हो चुके हैं, बिल्कुल अच्छे तरीके से सूख गए हैं। तो इस तरीके से बड़ी ही आसानी से ये कैप हट जाती है तो आप इस तरीके से कैप को हटा लें। ये देखिए तो मैंने यहाँ पे सारे लेसवे की कैप हटा करके और ले ली है। तो अब हमें क्या करना है कि हमने जो मेथी और सौंफ ली थी, उनको हम थोड़ा सा हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लेंगे, जिससे कि इनमें जो नमी होगी वो हट जाएगी। नमी हटाना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि अचार लंबे समय तक चलने वाली चीज़ है और इसमें किसी भी तरीके की कोई नमी रह जाती है तो अचार ख़राब हो जाता है। तो हम इनको हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लेंगे। देखिए, ड्राई रोस्ट हो चुकी है। हम इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम सौंफ को भी थोड़ा सा रोस्ट कर लेते हैं। सौंफ से अच्छी खुशबू आना स्टार्ट हो गई है तो हम गैस बंद कर देंगे और ये सौंफ भी रोस्ट हो चुकी है। ज़्यादा रोस्ट नहीं करनी है, हल्की सी खुशबू आना स्टार्ट हो जाए जब हम मेथी और सौंफ को एक प्लेट में निकाल लेंगे। हम इसको भी निकाल लेते हैं और इसे ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद में इस मसाले को हम पीस करके तैयार कर लेंगे, यानी कि दरदरा इसका पाउडर बना लेंगे। तो देखिए, यहाँ पे मैंने सरसों के तेल को अच्छी तरीके से गर्म कर लिया था और गर्म करने के बाद में हमने इसको पंखे में रख दिया था। लगभग 10 मिनट में ये ठंडा हो चुका है। एक बार इस तरीके से उंगली लगा करके देख लीजिए कि तेल बिल्कुल ठंडा हो चुका है। इसके बाद ही हम अचार डालेंगे। तो सबसे पहले अचार बनाते समय हम क्या करेंगे कि जो हींग हमने ली थी वो हम उसमें डाल देंगे। तो सबसे पहले हम हल्के से गरम तेल में, बिल्कुल निवाए से तेल में हम ये हींग डाल देंगे। अच्छी तरीके से मिला लेंगे। थोड़ी सी आप कलौंजी भी ले लें, इसे अचार बहुत सुंदर लगता है। कल, कलौंजी भी मैंने यहाँ डाल दी है। इसके बाद में हमने जो ये लेसवे और केरी ली थी वो हम इसमें डालेंगे।
अब हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे, लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, सरसों का पाउडर जो हमने बना के लिया था वो डाल देंगे, नमक डाल देंगे और हमारे पास जो ये रोस्टेड मसाले हैं वो हम डाल देंगे और इन सब चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। बहुत ही अच्छी अचार से खुशबू आ रही है, रोस्टेड मसालों की भी बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है। तो आप इस अचार को बनाइए, अभी लेसवे का सीजन चल रहा है तो आप इस अचार को ज़रूर बनाइए और अपने कमेंट मेरे कमेंट बॉक्स में कर लिख के भेजिएगा। देखिए अभी तक तो इस अचार में तेल भी काफ़ी है, हमें तेल की भी और ज़रूरत नहीं होगी। और बाय चांस हमें हमारा तेल कम हो, हमें तेल की ज़्यादा ज़रूरत हो तो आप इसी तरीके से तेल को गर्म कर लीजिए, फिर उसको ठंडा कर लीजिए और उसके बाद में इसमें और तेल डाल दीजिए। तो हमारा केरी और लेसवे का अचार बन करके तैयार है। इसे दो तीन दिन तक आप इसी तरीके से जिस बर्तन में आप अचार बनाए उसमें ही रहने दें और इसे कंटिन्यू दिन में दो या तीन बार थोड़ा थोड़ा हल्का सा हिलाते रहें, जिससे कि इसमें मसाला अच्छी तरीके से मिल जाएगा। और इसके बाद में आप किसी सूखे जार में इसको भर दीजिए। आप इसको कांच के जार में भरें या चीनी मिट्टी के जार में भरें तो आपका अचार बहुत ही लंबे समय तक चल जाएगा। लेकिन यह है कि बस जार को हम अच्छी तरीके से धो करके, पोंछ करके और बिल्कुल अच्छी तरीके से सुखा करके ही अचार भरें। अगर किसी तरीके की कोई नमी रहती है तो अचार ख़राब हो सकता है। तो आप इस तरीके से लेसवे का अचार बनाइए और बताइए कि आपका अचार कैसा बना। अचार से तो बहुत अच्छी खुशबू आ रही है, मेरे हिसाब से तो अचार बहुत ही टेस्टी बनना चाहिए। तो फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो आप अपने चैनल अभिलाषा किचन को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thank you.
Screen के बीच में जो मेरी फ़ोटो आपको दिख रही है, उस पर क्लिक करके मेरे चैनल अभिलाषा किचन को सब्सक्राइब ज़रूर करें। यह बिल्कुल फ्री है। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thank you.